वाहे गुरुजी का खाल साव वाहे गुरुजी की फते पंजाबी आडियो बुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे स्रोत्यानों मेरे स्तंत्रक और वल्लों प्यार परी साथ श्रीयकाल अज असी नमी किताब शुरू करन जा रहे हैं जिस्दा नाम है गदरी बाबे कौन सान लेखक अजमेर से एहे गुरु करों लेआ है कम्यूनिजम ने गरीब दुखी दुनिया दा बड़ा पला कीता है पर इस विच अजे तूटिया हन सिखी बहुत वड़ी चीज है कम्यूनिजम सिखी दा एक आंग है एहे सिखी विच समा सकदा है पर सिखी इस विच नहीं समा सकदी गुरु का लंगर सांजी सेवा तेरा कार सो मेरा कार इस दापर चार सेंकडे साल गुरु सहबान ने करके सांजी वालता अते ब्राबरता दा रादस्या बाबा वसाखा सेंग किताब दापर सांग ते मनोरत गदर लहर बारे बुण्यादी जेहे ताथ एही हन वीमी सदी दे मुडले साला दुरान पंजाब तों कुझ लोक रोजी रोटी लई अमरीका कनेडा पहुंच दे सांग जिन्ना विचों बहुत सारे सिक्सान हिंदू ते मुसल्मान टामे टामे ही सान उत्थे जाके उन्ना नू प्रवासी जीवन दे कुझ बेहद कोडे अनुपव होए बगानी तरती उत्ते प्राय लोका अंदर विचर द्यां उन्ना नू कई किसम दिया मुश्किलां ते दुश्वारियां दा सामना करना प्या जिस विच्चों उन्ना अंदर इकता अपने तारम ते सब्याचार दी रख्या करन दा गैरा एहसास ते सरोकार पैदा होया अते दुजा अपने देश नू बदेशी गुलामी दी लानत तों सुर्खरू क्रौन दी राजसी सोजी ते तांग पैदा होई उन्ना ने अपने हकां हित्ता दी राखी लई जथे बांद होना शुरू कर दिता छोटिया ते स्थानिक पदर दिया जथे बंदिया तों शुरू करके उन्ना ने अप्रेयल 1913 विच हिंदी एसोसियेशन ओफ पैसिफिक कोस्ट दे नाम हेट अपनी सांजी राजसी जथे बंदी बनाई जिस दा मनुरत पार्त अंदर 1877 दे गदर दी तर्ज उत्ते अंग्रेजी हकोमत दे विरोध फोजी बगावत करना मिथ्या ग्यासि असूली तोर ते इस जथे बंदी अंदर सारे तर्मादे पार्ती लोक शामिल हो सकते सान पर अमली तोर ते इस दे मेंबरा चों 95% तो वर्द सिख की सान ही सान इस जथे बंदी ने लोका अंदर राज सी चेतना फिलाओं दे मन्तव नाल गदर दे नाहेठा अपना अखवार शापना शुरू कार देता जिस करके हौली हौली इस जथे बंदी नू गदर पार्टी दे नाम नाल जानया जान लग प्य 1914 विच जदों पहला महा युद छिड प्याता गदर पार्टी ने जांग विच फसी अंग्रेजी हकूमत दा तक्ता पल्टाओं दे इरादे नाल देशवाल वहीरा कातलंया छेतों लेके आठ हजादे क्रीव पंजाबी प्रवासी अमरीका कनेड़ा अते होर्ना थावा हां सिंगापुर मलाया बर्मा चीन ते स्यां पाव थाईलेंड आदतों अपने कारकार ते जायदातां छाड के पंजाब लेरवाना हो गए इना सत अठ हजार मर जीवडियां विच्चों हिंदू अते मुसल्मान राल के पंजाब तों वद नहीं सन बकी सारे सिख किसान सन समु जरियां चों बहुत सारे नू कलकत्ते दी बंदरगा उत्ते उतर द्यां ही गिरफतार कार लिया गया सी जेडे बाच बचा के देश अंदर दाखिल होन विच सफल हो गे उनाने फरवरी 1915 विच अंग्रेज सरकार नू उल्टाउन दे मंतव नाल फोज्जा अंदर बगाव सुये ने कुलिस नू बगावत दी जोजना बारे अगाउं ही जान कारी दे दित्ती जिस सदका बगावत दी मिथी प्लैन ने प्रे नाचाड सकी ते सरकार ने गदरिया नू वड़ी संख्या विच गिरफतार करके उन्ना उत्ते राज त्रो ते बगावत दी साजिश दे म कद में चलाए पार्त अते अंग्रेजी राज हेठले टापुआं अंदर कुल मलाके दो सो दे करीब गदरी इनकलाबिया नू फाहे लटका दिता गया अते सैंक्डिया नू उमर कैद ते होर सक्त सजामा दे के काल कोठडियां अंदर ड़क दिता गया पार्त दी अजादी दे अंदोलन अंदर होर किसेवी इकली लहर ने गदर लहर जिनियां कुरबानियां नहीं दितीयां पर इस दे बावजूद इस लहर नू इतिहास अंदर बंदा मान ते स्थान नहीं मिलया पंजाब दे परसिद लोक गाएक बबु मान ने गदर लहर नाल हुए इस वरतारे नो अपने एक गीत दे इना पाग पूर्त लफजाना ही दरसाया है दावियादी दोर्च पंजाब पिछे रह गया पागत सिंग आ गया सराबा गिते रह गया सारी अजादी कल्ला गांधी तानी लह गया गदरी बाब्यादा के में गदर पुलामा मैं चूठे तिहास उत्ते मोहर के में लामा मैं बबु मान वल्लों सैज पाक कई गई इस गाल दे अर्थ बहुत डुंगे हन इन अर्थानू डंगाई विच जाके समझन दा यतन सब तो पहला दोहजार नौ विच पंजाबी युनिवस्टी दे इक होन हार खुजे आर्थी सेवक सिंग ने कीता सी उस नेलो दे आना तों सिख शहादत दे ना हेट शाप दे मासिकर साले दे अगास्तम ही ने दे अंक विच खोज परपूर लेख लिख्या सी जिस विच गदर लहर दे परमुख इतिहासकार अते नामवर खबे पक्खी विदवान डक्टर हरीश पूरी दे गदर लहर बारे सिदान तक निर्न्यानों ठोस तथां ते पाएदार दलीला नाल चुठलाया ग्या सी सरदार सेवक सिंग ने पहली वार एहे महत पूर्न तथ उबारंदा जतन किता सी की गदर लहर दी प्रेरना दे सोम्या इस दे चेरे मोरे चाल टाल सोच सरगर्मिया ते मनो रथांतों साफ पता चाल जान्दा है की इस लहर दे पिशोकड विच सिख स्पिरिट काम कार दी सी इस ताथ दी वजा करके ही पार्ती अजादी दे इतिहास विच वड़ा हिस्सा पौन वाले गदरी सूर में मुखतारा दे हामिया लई पूजनीक नहीं बने इस करके ही गदर लहर दे शहीदां दे तारा मंडल विच चांदवांग चामकन वाले शहीद करतार सिंग स्राबा दे जीवन बारे सो साला अंदर इकवी चाज़दी किताब नहीं लिखी गई उस उत्ते इकवी फिलम नहीं बनी पार्लियमेंट हाल अंदर उस दी तस्वीर लौन दी मांग किसे नी नहीं किती उस दी याद विच स्राबे पेंड अंदर राजव्यापी शहीदी मेला नहीं लगदा अते उत्ते देश दा कोई वी लिडर गदर लहर दे शहीदा नूँ शर्दा दे फुल पेट करन लई न नहीं पहुंच दा गदर लहर दे इस लाडले शहीद नूँ कोई शहीदे आजम नहीं कहन दा गदर लहर ते इस दे शहीदा दी इस बे कदरी नूँ दहा क्यां तक किसे ने वी गंबीरता नाल नहीं लिया गदरी बाबया ने जेला विचों बाहर आके अपने शहीद साथियां दी याद नूँ जिऊंदा रखनले बाबा वसाखा सिंग दी अगवाई हेठां देश पागत प्रवार सहाई तक मेटी बनाई सी अते अपने सनेया कोलों फांड इकठे करके जलंदर विखे देश पागत यादगार हाल उसार्या सी ता जो ओन वालियां पीडियां इन शहीदां दी सरबात दे पले वाली सोच ते स्पिरिट कोलों प्रेरना लेके मानवता दी सेवा कर सकन बाद विच जाके देश पागत प्रवार सहाई तक मेटी दा नाम बदल के देश पागत यादगार कमेटी बनादता ग्यासी गदर पार्टी दे बानी बाबा सोहन सिंग पकना ने अपनी जिंदगी दे विशाल ते गैरे अनुपव विच्चों एहे सच पशान ल्यासी की कम्यूनिस्ट पार्टीयां अपनी जमांदरू विचार तारक तांग नजरी दी वजा करके गदर लहर दे शहीदां ते सूर म दी सरबात दे पले वाली सोच दे स्पिरिट नाल इनिसाफ नहीं कर सक दियां इस करके गदरी बाब्यां दी एहे इच्छा सी की देश पक्तियादगार कमेटी कम्यूनिस्ट पार्टीयां तों अजाल रहनी चाही दी हैं बाबा पकना जी ने अपने ठोस्त जर्बेचों कम्यूनिस्टां दी कबजा करू रूची दा पूरा ते सही अनुमान लाल्या सी की उन्ना अंदर दूसरे दे दूसरे पान नूं सहन कर्न पाव उन्ना नानों वकरेटा अंगनाल सोचन वाले लोकानों बरदाश्ट करन दी फराख दिली नहीं हुंदी उन्ना अंदर दूसरे नूं अपना दर्सान जा अपना बनाउन दी जोरदार लालसा ते परविर्ती हुंदी है ते इस दे लई ओहो किसे विहाद तक जा सक द बाबा जी ने एहे सारियां गल्ला अखी देखियां ते हड़ी हंडाईयां हुईयां सन तेरा मार्च उन्निसो सततर नूं बाबा गुर्मख सेंग ललतो दी मौत हो जान दे नाल ही उन्निसो चौदा पंदरा दे पूरवाले गदरी बाबे द्रिशतों लोप हो गय सन इथे एहे सपष्ट करना जरूरी है कि बाबा पर्त सिंग बिलगा जां कामरेड गंदर्व सेन कोचड नूं गदरी बाबे कैना तकनीकी तौरते दुरुस्त नहीं है उन्ना दा उन्निसो तेरा उन्निसो पंदरा वाली मुडली गदर पार्टी ते लहर नाल कोई सबंद नहीं सी ओहो बाद विच वीवियां दे दहा के अंदर राजसी खेतर अंदर सरगर्म होए सान ते उन्ना ने किर्ती गरूप दे मेंबरां दी हैसियत विच गदरी बाबया नाल रल के सांजे जान तक कोल लडे सान पिछों जाके ओहो कम्योनिस्ट पार्टी विच शामिल हो गए सान इस तरह बाबा गुर्मुक सिंग ललतो देश पक्त यादगार कमेटी नू गदर लहर नाल जोडन वाली आखरी कडी सी उस तो बाद देश पक्त यादगार कमेटी उत्ते नास्तक बिर्ती वाले कम्योनिस्टा ने पूर्ण काबजा कर लिया उन्ना ने अपना सारा जोर ग इस पक्त यादगार कमेटी नू अपनी सेल्फ परमोशन दा जरिया बना लिया गदरी बाब्यां दी याद विच लगनवाला सलाना मिला इस सोडे काज तक सिंट के रह गया इस तरह गदरी बाब्यां दी सरबात देपले दी विचारता राते विरास्त नू तंग दाइरे तक सुंगेड देता गया गदरी बाब्या नाल एही एक मातर बेंड साफी नहीं होई दूजी एनी ही निंदन योग बेंड साफी सिख कौंग दे आगुआ वल्लों होई है जिननने पिछले पंजास सालां तों गदरी सूर में नू अपनी याद विच्चों लगपग खार्ज ही कारदिता है गदरी बाब्या नाल वापरे इस दूरे दुखांत दी जड पिछले पंजाकू दहाक्यां दे दुरान सिख समाज अंदर आए रोहानी पतन दे वरतारी अंदर लगई होई है जिस दा परगटा समाजी राजसी ते सब्याचार्क खेत्रां अंदर व उस तों बे मुखोना है सिखी दे रोहानी विर्से विचों ही गदरी बाब्या दी असली पेचान किती जा सकती है गदरी बाब्या नाल जुडन दा अर्थ पंजाब दे रोहानी ते विसमाद दी विर्से नाल जुडना है इस तरह गदरी बाब्या दी यादनू सरजीत करन सिख तरम दी रोहानी चड़तल दा कार्ज ते अमल छोना है एहे कार्ज किसे पक्खों भी सौखा नहीं है पर इस तों बिना सिख कौम अपनी मजूदा अदो गती नूँ दूर नहीं कर सकदी जदों तक सीख पांथ अपने रोहानी ते विसमादी विर्से नाल जुड़या रहा उदो तक सीख कौम ते गदरी बाब्या विचकार्न पूर्न एक सुर्ता बनी रही सीख कौम गदरी बाब्यां विच्चों अपने रोहानी विर्से दे नक्ष पेशान दी ते उन्ना कोणों हाक साचले लडन दी प्रेरना ते शक्ती हासल कर दी रही वीमी सदी दे चालवियां दे दहाके तक एहे सुखामी हालत बनी रही इस तों बाद सीख कौम अंदर रोहानी पतन दा अजेहा सिलसला शुरू हो गया कि कौम ने गदरी बाब्यां वाल अपनी पिठ कर ले कम्यूनिस्टा ने इस स्थिती दा लाग उठाओंदे होए गदरी बाब्यां नू अपनी सौडी राजनीती दे दाइरे अंदर कैद कर लिया सरदार सेवक सिंग दी सिख शहादत अंदर छपी सीमत अकार वाली लिखत ने कुझ होर ना सिख बुद्धी माना अंदर गदर लहर देवरतारे नू नमे द्रिष्टी कोन ते कोखन दी बौधिक उतेजना पैदा कर दिती सरदार राजविंदर सिंग राही ने उसे वेले गदर लहर बारे पर्मा अध्याइन रंब कर दिता उसने पूरी लगन ते मेनत नाल पहला होए काम दी डूंगी छान बीन करन दे नालो नाल अत्यैंत मेनत करके गदरी बाब्यां दियां कुझ अनचपियां ते अनगौलिय लपिया ते इननों तिन जिल्दा विच्छछ छाप के पाकांदे सनमुख कीता गधृ बाबयां दिया इनन मौलिक लिखता ने गृ लःर बारे खोजदा काम असान कर दिता इना दी रोशनी विच गदर लहर बारे पहले विदवाना दियान लिखियां लिखतां दा योग मलंकन कीता जा सकता है हतली किताब नू इसे दिशा विच इक निमाना जेहा जदन सामझना चाहिदा है गदर लहर नू नमे द्रिश्टी कोन तों देखना सोडी ते नास्तिक बिर्ती वाले कम्यूनिस्टा नू गवारा नहीं होया अपने सुबा मताबक ओहो इस उते तिल मिला उठे हान पहला ता ओहो इनी गल भी सुनन ले त्यार नहीं सान की गदरी बाबे अपने ता आर्मी के अकीद्यां पक्खों सिख सान ते ओहो सिख ता रम दियां जुजारू रवाइतां तों उत्शाहेत ते प्रेरित होके देश दी अजादी दी लडाई विच शामिल होय सान उन्ना ने गदर लेहर नूं सिख विर्से नालूं तोडन दे मन्तव नाल तथा नूं तोड म्रोड के पेश करन दे सुचेत ते व्योंत बंद यतन कीते बाबा पाक्त सिंग बिलगा ने अपनी इक लिखत गदर लेहर दे अनफोले वर के विच लिख्या है कि गदरी बाब्या ने अजादी ते बराबरी दा संकल्प फ्रांस दे इनकलाग तोल्यासी डक्टर हृणिश पूरी ने लिखे है कि गदरी बाब्यान दे समर्पनते साधगी दे जीवन दा प्रेरना स्रोत लाला हर्द्याल सी डक्टर सुर्जीत हांस दा कहना है कि गदरी बाब्याने कविता दे जरिये परचार करंदी प्रेरना विनायक दमुदर सावरकर कोलों लई सी वर्याम सेंग संदू ने गदर पार्टी वलों परचार परसार लई स्थानक पशावांदा इस्तेमाल करंदे ताथनू गदरी बाब्यान दी विग्यानिक ते प्विक मुखी सोच दे सबूत वजों पेश कीता है गदरी बाब्यान दे हर करम नू सिख विर्से नालों तोड के पेश करंदी रूची दे एहे उगडवे नमुने हन इस तो एहे अनुमान लोणा ओखा नहीं की खबे पकी लेखका ने गदर लहर दे इथिहास नाल किनना खिलवाड कीता है पार होन गदरी बाब्यान दियां मौलिक लिखतां दे सनमुख कम्यूनिस्ट विदवाना ले इस पर तक सचाई तो खुले आम इनकार करना सोखा नहीं रहा की गदरी बाबे सिखता रमदियां जुजारूर वाइतां तो प्रेरित हो के ही देश दी अजादी दे संगराम विच शामिल होए सन पर उन गदर लहर दे सिख खासे तो मुनकर होन लई नमियां गुमरा करू दलीलां काडलया हन की गदरी बाबे मुड विच सिख विर्सेतों प्रेरित होन दे बावजूद बारले मुलकां विच जाके उन दी द्रिश्टी सोडियां तार्मिक वलगना पार कर गईयां सी ते उन दी सोच दा दाइरा विशाल हो गया सी की उन ने अपने तार्मिक विचारां ते अकिद्यानू निजी विश्वाष तक सेमित कर लिया सी की उन अपने तार्मिक विश्वाषानू राज निती नालों वख कर लिया सी वगेरा वगेरा कम्यूनिस्टां दियां अप्रोकित दलीलां दा पावर्थ एह बनदा है कि गदरी बाब्या ने बारले मुल्क पाव पच्छमी देशां विच जाके सिखी दे तंग दाइरेतों बाहर निकल के पच्छम दी कोई अजेही विचारता रहते द्रेश्टी ग्रेहन कार लईसी जिस दी स्पिरिट सिखी नालों वद विशाल वद जमूरी ते वद मानवदी है सीखता रम बारे इस तरह दी सोच पच्छमी ग्यान परबांद दी देन है इस ग्यान परबांद दियां जड़ां बहुत डुंगियां हन ते इस दे तने दूर तक फैले मामाहन मारकसवाद मूल रूप विच पच्छमी ग्यान परबांद दी ही एक वन्निगी है इस तरह पच्छमी ग्यान परबांद ने अलग अलग रूपां विच संसार दे सारे मुलकां ते खेतरां अंदर अपनी अजारे दराना चोदर ते हस्ती स्थापत कर लई होई है पंजाब दे खबे पक्छी विदवान पच्छम दे बौदिक हत्यारा नाल ही सिखी दियां जड़ां खोदन लग गए हन सिख तारम होवे जां गदर लहर ओहो हर कटना ते वरतारे नूँ पच्छम दे अध्युनिक वादी ग्यान प्रबंद दियां एनका नाही वेख दे हन ओहो अपने वांगू ही गदरी बाब्या दावी पच्मी करन करना चोदे हन ओहो गदरी बाब्या नूँ उन्ना दे रोहानी ते विसमादी विर्से नाणो तोड के उन्ना नूँ पच्छम दी पदार्थवादी विचारतारा जीनू ओहो वग्यानिक कैके वडेओं दे हन दे पैरुकार साबित करना चोदे हन इस मन्तव लई पहला उन्ना गदरी बाब्या दियां मौलिक लिखतानू सुचेत रूप विच दबाई ते छुपाई रख्या पार होन जोदों ओहो लिखतां जग जायर होग इन्याहन ता उन्ना ने इना लिखतां बारे गंबी ते उसारू बहस कारंदी वजाए अपनी पक चुकी आदत ते रूची मताबक उन्ना नूच नौती देन वाली विद्वाननू आप मते टांग नाल फिरकूते जाद प्रस्त गरदान के अपनी सफा अंदर उन्ना प्रती तो अस सब पैदा कार्न अते इस तरह सिदांतक बहस दी जैमत तों सुर्खरू हो जान दा होचा ते सौखा रा अख्तियार कर लिया है जेकर कमिनिस्टा दी इस तारा नू सच माल्या जावे की गदरी बाब्या ने तारम नू राजनीती नालों अलग कर लिया सी ता इस दा मतलब ए बनदा है कि उन्ना ने गदर लहर जेडी बिना शक राजसी लहर सी अंदर शामिल होन वाले अपने सिख विश्वाष्ण संस्कारां ते जज़ब्यानों पासे रख दिता सी जे कर एहे सच है ता फिर ओ केडे केडे विचार विश्वाष्ण ते जज़ब्यां आसरे लडे सन उदों अजे रूज अंदर समाजवादी इनकलाव नहीं आया सी अते गदरी बाब्यां दे अपने केहन मताब कही उन्ना नू उस वक्त मारकस वाद जां कमिनिस्ट सिदा आत बारे उका ही कोई जानकारी नहीं सी फिर स्वाल खड़ा हुंदा है की उन्ना आखरकार केडे फलसफे ते सिदा आता कोणू सेध ते प्रेर ना लई सी उन्ना ने जुलम ते बेन साफी विरुद लड़न दी सिख्या कितों ग्रैन कीती सी उन्ना अंदर साच्च ते इन साफ लई जूज मारंदा जजबा कितों आया सी गदरी बाब्या अंदर एहे सदगुन किसे विनायक दमोदर सावरकर दिया लिखतां पढ़के जा लाला हर द्याल दे पाशन सुनके पैदा नहीं होय सन्न्न सावरकर ते हर द्याल अंदर अजेहा तान किते सी ओ ता अपना आप भी नहीं संबाल सके सन्न्न एहे सिख गुरू सहबान दी कैनी ते करनी दी करामात सी जिसने गदरी इनकलाबियां अंदर साच ते इनसाफ लई हास हास के फांसियां उत्ते चूलन अते अंडेवान हजारी बाग ते होरना नारक रूपी जेला अंदर सिखी दी जुजारू स्पिरिट नो बलांद रखन लसानी होंसला ते बाल पैदा किता सी जेकर कोई इस परताख सचाई तो मुनकर हुंदा है ता उस दी नेक नीती बारे शाक खड़ा हो जान्दा है हथली किताब अंदर खबे पकियां दियां गदर लहर बारे नुकसान दार तारनावा दी तै हेठां काम कर दे अधियुनिक वादी ग्यान प्रबांद दी चीर फाड किती गई है इस दे पर मुखल अच्छना दी पशान ते पर चोल किती गई है अते इस नूसिक फलसफे नाल पलडे विच रख के तोलिया गया है इस तरह तारम निंद का नासिदां तक बहस दा विशा ते दाइरा विशाल हो गया है जिस वजा करके कुझ बुणियादी, संकल्पा, जिमे, तरम निर्पक्ता, देश पक्ती, राश्ट्रवाद, सर्व सांजी, पार्ती, कौम, दीता अरना आद बारे काफी तफसील विच जाना प्या है किसे नू एहे प्रवचन बे लोडा ते उक्ताऊ लग साखदा है, पर विशे दी महतता ते जिटिलता नू त्यान विच रखदे होए अजिहा करना जुरूरी सी किताव दा जारा पर सांग पले ही खबे पक्या नाल वाद विवाद वाला है पर हकीकत विच एहे किताब किसे वी किसम दे वाद तों बिलाग सदारन पाठ का नू त्यान विच रख के त्यार किती गई है इसे करके विदवाना कोडों खेमा दे जा चिक हाँ इस किताब अंदर गदर लहर ते गदरी बाबया नू समझन लई मुखत और ते गदरी बाबया दियां मौलिक लिखता नू अदार बनाया गया है इस करके जिन्ना खोजियां ने गदरी बाबयां दियां मौलिक लिखतानू समेदी तूड हेठों कड के च्छापन दा परुपकार कीता है असी उना दे निश्काम खोजियां विशेश करके प्रफेसर मलविंदर जीत सेंग वडैंच दे तै दिलू शुकर गुजा रहां राजविंदर सिंग राही नूता इस कृत दा अनिखडवां आंग ही समझना चाहिदा है उस दी खोज ते जानकारी गदर लहर दे सिदान्तिकार्न दे हथले कार्ज विच बेहद मददगार हुई है गदरी बाब्यां दी प्रेरना सिखी दी विरासत सी एक खुली गालबाद सिख संगार्श बारे तो हडिया तिन किताबा आ चुकिया हन जिन्ना विच्छ अठार्मी सदी तो लेके वीमी सदी तक दे संगार्श नू अधिया एन दा हिसा बनाया गया है वीमी सदी विच तकरीबन चार वार हथयार बांद विरोध उठया अते उन्यसो संताली ते उन्यसो चरासी दे वड़े साखे वापरे इन्ना सारय नाल सिखंदा सिद्धास बांद जुड़दा है गदर लहर वीमी सदी दी पहली लहर सी तुसी सिक संगर्ष अते गदर लहर विच किस तरह दसबंद समझ दे हो बहुत एहम मुद्धे बारे विचार करन तों पहला कुछ नुकते साफ होने चाहिदे हन ताही कुछ ठीक गल बात हो सकती है पहला नुकता ही गल समझन दा तरीका की होवेगा साड़े कोल गल नू समझन दे दो तरीके हो सकदेने इक पहला तो तै हो चुक्या तरीका जो अक्सर गालबतर दहुंदा है साड़े इत्थे लोगतां तरी टांचे दे ना हेठ इक सारवादी ब्रह्मनी निमाज दिया बुन्यादी मानतावां दा चोख्टा लगु है इस विच पार्ती राश्रवाद आंतम साच है तरम न्या कनून अते कौम आद सब चीज जांदे अर्थ इसे बुन्यादी सेद नाल कड़े उसारे परचारे ते मनवाई जांदे हन सिख संगर्ष ते गदर लहर बारे हुन तक इसे नुकते तों विचारिया ते लिख्या गया है दूसरा तरीका किसे महकूम जान लड़ रही ते रदा हुंदा है इहे तो हड़ा अपना सिखा वाला हो सकदा है जित्थों तुसी सिख द्रिष्टी कौन तों अते अपने विर्षे दिया लिहा मताबक चीज जां कटनावा ते वरतारियां दे साच चूठ नू नितार सकदे हुं पर एहे गल केहन सुनन नू जिन्नी सोखी लग दी है करन वेले एन उद्धूं उल्टवा परदा है क्यूंकि गालव ते रने अपना साच फला लिया हुंदा है पारू रुजान दे खिलाफ ली पाड के चलना सोखा नहीं हुंदा साड़े कोल उसे तरा दे बने बनाए चोख्टे नहीं की गल्ला नू सांचे वांग काटवड के मेच करके त्यार करी जाओ पाव तोहन नू अपना तरीका तै करना पैंदा है टोक के तोहड़ा मतलब सिखा दा अपना पार्खपड चोल दा कोई तांग तरीका नहीं है नहीं नहीं इस तरह नहीं एहे गल्लता तुसी किसे बारे वी नहीं कह सकते की फलाने कभीले कौम जां समाज दी कोई विचारता रह नहीं है जां उन्ना दा निर्खन पर्खन दा कोई तांग तरीका नहीं है एहे कहना ना सिर्फ गल्ल बात नू नकारन वाला तरीका है सगों अगले दी होंद नू मनन तो इनकारी होंद दा जां इस तोवी वद अगले नाल नफरत करन वाला है त्रीके हमेशा जीवित हुंदे ने एहे पके पकाई सांचे वर्गे त्रीके दा रोला हकूमती तेर जां फिर मारकस दा ना वर्तन वाले लोका ने पाया जेडा हाकमा नू ठीक बैठ दाई साड़े साबतों वड़ी गड़बड ई एहे होई की साड़े लोका ने खास करके पड़या हुयाने अंग्रेजा कोलों एहे मान लिया की साड़े कोल अपना इस तरह दा पके सांचे वर्गा कुझ भी नहीं है एहे जेडा हीनता दा पाठ सिखया इदे असर हेट उन्ना ने अपनी अगली नसलनू एहे गल सिखान ते जादा ही जोर दिता की जिंदगी दा तरीका हाकमा तों सिखो ते जिमें प्रफेसर किशन सेंग ने लिखे कि हाकम दी असली जित ही उदों हुंदी है जदों महकूम तेर अपनी हर चीज नूं माडी ते हाकमा दी हर चीज नूं चंगी मनन लगे पर एहे गाल सिर्फ अंग्रेजा दी नहीं है एहे दस्तूर मुडो चालदाए पुराणे समया विच युनान वाल्याने रोम वाल्याने अपने अधीन लोकानू इसे तरह ही सिखाया सी दूर की जाने अजे तक इत्थों दे हाकम सिखानू एही सिखायी जान देने कि सिख हिंदू ने एवी उन्ना दा अपना खासो खास तरीका है होर कोई एदा कदे दावेदारी नहीं करदा की फलाने वी साड़ा हिसाने जे इस तरह मान लिया जावे की हरेक दा अपना तरीका है ते अपने तरीके मुताबकता हरेक अपने आपनू सही ही मानदा है इसे तरह सचाई दा रूप की होएगा हरेक दा अपना सच होएगा फिर सही गल्त दा असल निरना किमे हो सकेगा हाँ एही सवाल सानू असल मुद्देवाल लेके जाएगा कि गल्त ठीकदार निर्ना किमे होवेगा एही धुज्जा नुकता है कि असी किसे मसले दी विचार किस मकसद लई कर रहे हैं पला सानू लोड क्यों पई कि असी गदर लहर बारे गल करिये साच दा एक नंगा रूप साडियां अखा सामने वापरदा है जीनू जमीनी हकीकत कहा जान दै कोई इस तों मुनकर नहीं हो सकदा जदों तुसी एनू समझन दी कोशिश कर दे हो इदे नाल जुड़ दे हो तां फिर होर परतां खुल दियाने हुन एक पासे तां गदर लहर बारे जो किताबा आयां ते आर रियाने उन्ना तों एहे प्रवाव बन दै की गदरी बाबे कामरेड सन एक पासे ओहो किताबा ने जित्ते ओहो निरे पारती शुद्ध हिंदी जां हिंदोस्तानी नजर आंदे ने गदर लहर दे योद्यानों सिर्फ पंजाबियां वजों पेश करंदावी बठेरिया ने जोर लाया पर जड़ी ठोस हकीकत है उस दा रांग अजे इनना सारेयां तो वक्रा है एहे गनीमत समझो की गदरी बाबया ने सानू कुझ ना कुझ असल विच काफी कुझ लिखती वी दे छड़्या है उस तो कोई भी पाठक बड़े अराम नाल अंदाजा ला साकता है की कोटो काट तिन गल्ला गदर लहर बारे बहुत उगड़मिया हन जो इतिहास लिखन व दूजी गल बड़े कुझ जेटांग नाल छुपाई गई एकी गदर लहर दा मुड बननवाले सिखसान अमरीका कनेडा गए सिखानू वार वार पंजाबी जा हिंदी ही लिख्या गया है दूजी गल उन्ना नू इनकलाबी जदो जहद लई प्रेरन वाला ताथ सिख पाते सिख रवायतां साने तीजी गल जेला विच बांद होन मगरों उन्ना गदरिया ने जिस तरह सिख रहत लई कठोर संगार्श कीता ओदा जिकर उकाही गायव कीता गया है हालांकि एक विदवान ने इस साचनू फड़या है कि बंदे दा असली किरदार जेल विच ही प इस गलतों असी मुनकर नहीं हां की गदरी उसे हिंदोस्तान दी अजादी ले लडे जीदे लही पाक्त सिंग लड़दा सी जीदे लही महातमा गांदी लड़दा सी शिहीद पाग्त सिंग अते गांदी जिन्ना बारे अक्सर चर्चा हुंदी है कि पार्ती अजादी लहर देदो सिरे सन ओहो दो में इस नुकते ते जुड़ दे हन कि ओहो दो में ही गदरिया नू अपो अपने नुकता नजरतों अते अपो अपने तरीके नाल इक तरा अपने नालों छोटे समीदे सन एही गल इना दा इतिहास लिखन वाले पेश कारदेने पार्ती अजादी दे नायक कहोन वाले अते इना नू नायक कैन वाले आंदा गद्रियां बारे सांजा नुकता साच दे सुखम रूप दे दर्शन करौंदा है एहे नुकते ही सही गलत दा असल निर्णा कार्ण विच साधी सा हाईता कार्ण गे की असल विच सिख संगार्ष जां गदर लहर नू के में तोड़ पान के पेश कीता गया अते कादे वास्ते शिहीद पाग्त सिंग ते गांदी नू इस तरह मेलना अजीब जेहा लगदै क्यूंकि गांदी ने गदरियां दा बहुत सिद्धा ते नंगा विरोध कीता सी जदो की शिहीद पाग्त सिंग गदरी बाब्यां प्रती अथा शर्दा रखदा सी किसे प्रती शर्दा रखणी इक गल है पर किसे दी सोच अते विचारतारा नाल इक मत होना वक्री गल है गल नू सोखी तरह समझन लई इक उदारन लई जा सकती है शायद ही कोई खाड़कू सिंग होवेगा जो शिहीद पाग्त सिंग प्रती शर्दा ते सतिकार ना रखदा होवे पर कि जुजारू सिंग शिहीद पाग्त सिंग दी सोच ते विचारतारा नाल मुत्फिक हो सकते हन इक इनकलाबी होन दे ना ते शिहीद पाग्त सिंग कदर कारदा सी पर एहे सोचन वाली गाल्य बई ओ अपने समकाली गदरी इनकलाबियां दे नाल क्यों ना रलया उसने गदरी बाबयानू छाड के आपनी वक्री जथे बंदी खड़ी करनी क्यों जरूरी समझी साफ है कि उसनू पाई संतोक सिंग पाई रतन सिंग पाई उदम सिंग कसेल अते बाबा गुर्मुक सिंग ललतो वर्गे गदरी बाबयां विच्च कोई सिदा तक उन ताई नजर आई होवेगी एहे कुंडी समझनी बहुत जरूरी है सचिंदर नाथ सन्याल अते वरिंदर संदू जो की शहीद पाउक्त सिंग दीपती जी है दिया लिखता विच्चों इस बारे परपूर इशारे मिल दे ने बाबा पाक्त सिंग बिलगा ने वी लिखे कि उस वेले वी कम्यूनिस्ट लीडर्शिप गदरी बाबयां बारे एहेतार न रख दी सी कि ओहो बौदिक पक्खों पछडे अथवा अनपढ़ हन जिस करके ओहो सामराज विरोधी जज़बा रखन दे बावजूद कम्यूनिस फलसफे नू समझनतों असमर्थान असली गालता एह है कि अंग्रेजी पड़े लिखे लोकां दिया नजरा विच आपने विरसे नाल जुडे होना पछडे पन दी अलामत समझा जान्दा सी शिहीद पक्त सिंग वी गदरी बाव्यां बारे इस नकारी पावना तो मुक्त नहीं सी एहे गाल थोड़ी अजीव जरूर लग साकती है पर इस बारे बढ़िया ठोस गल्ला पईया हन एहे अपने आप विच एक पूरी सूरी बहस दाविशा बनदा है चलो एहे मसला आपां कदे फिर विचारांगे आपां आपनी चाल रही गाल दी लड़ी अग्ये तोरिये मूल रूप विच असी गदरी बाव्यां दे मामले विच अजेहा की वखरा वेख देहां जो हून तक सामने नहीं ल्यांदा गया जे अपां सिख संग अर्ष दे पर सांग विच गल करिये तां सिर्फ अठार्मी सदी विच ही नहीं सगों अठारा सो उननजा तो बाद दे सिख संग अर्ष विच वी एक लगा तारता है पर इस बाद वेले संग अर्ष दी किसम विच जो फर्क है ओनू समे हलात अते थां दे हिसा अबनाल समझन दी लोडे इत्थों गदर लहर नू जांदियां पैडा दी निशान दे ही वी मिलेगी कूका लहर सिख राज दे सुफने नू लैके लड़ी गई आक्ति लड़ाई सी इस तो बाद सिखा ने हार नू दिश्दे रूप विच मान लिया पर तुर अंद्रों गुलामी कबूली नहीं सी एहे जेडी सिर ताजगी खुस जान दी तडपसी उने सिखा नू कदे वी टिकन नहीं दिता कदे किसे शकल विच कदे किसे शकल विच कदे छोटे रूप विच कदे तकडे उबार वजों एहे तांग उनना अंदर लगातार उसल वट्टे लेंदी रही अस्वियां दी खाड कू लहर दे उठन तक अस्वियां दे सिख खाड कू संगार्श दे इस तत नू समझना बहुत जुरूरी है कूका लहर तो लम्मे समय बाद एहे पहली वार्शी जदों सिखाने स्पष्ट रूप विच अपनी अजादी दे ना ते लड़ाई लड़ी एदे विच विच आले जो वाप्रिय ओ वी इसे निरंतरता दा हिसाए गदर लहर नू इस निरंतरता तों अड़ करके नहीं समझया जा साकदा तो अड़ा मतलब गदर लहर पार्थ दी अजादी दी थां सिखान दी अजादी दी लड़ाई सी आपां ता एहे जानना चाउने यां की पला सिखानू ही गुलामी क्यों चुभी बारले मुलकां विच तां दूजे पाई चारयां दे लोक भी गए सान बेजती तां दूजें दी इना तो जादा हुंदी सी सिख तां लड़ पेड के हिसाब राबर भी कार लेंदे सान पला ओ लोक क्यों नी वापस आ गए पार्त माता दियां जंजीरां कटन ले विचों टोक के पर गदर लहर दियां सफा विच कुझ हिंदू ते मुसल्मान वी तां शामिल सान सन्याल केंदै की अमरीका ते कनेडा तों गदर कर्ण आय इनकलाबियां दी गिंती 6-7,000 सी जिन्ना चों मसा पची ती 11 सिख सन जो किसे लहर विच नडिन्वे प्रतिशत लोक इको वर्ग दे होन ता तुसी इसनू की कहोंगे इत्थे समझन वाला नुक्ता एए बाई जेडी तडफ सिखां अंदर किते वी तक का वेख के चाट सिर चुक लेंदिये ओहों असल विच कीए एदा जिकर सन्याल वी करदाए कि इस खासियत लई सिख पार्त दियां होर सारियां कौमा नालों वखरे ने इस खासियत नू जाने बिना तुसी नहीं समझ सकदे कि सिख चीन दे 1911 वाले इनकलाब लई वी क्यों जा सिर डौंदे ने पार्त दी अजादी तों अगे वद के अंग्रेजां दे पूरे सूरे राज नू पल्टन दा ख्याल सब तो पहला सिख नू ही क्यों आया जदों की लगातार एहे परचार होई जारे है कि सिख दी अंग्रेजानल वफादारी कार्न पार्त गुलाम होया असल विच गुरु साहेब ने सिखा दे तूर अंदर अजादी दा एहसास पर दिता सी पंजाब विच चलियां सारियां लेरां दी प्रेरना इसे गुलामीतों नाबरी वाले एहसास दी निरंतरता सी वक्ती कार्न कोई वी बणया होवे पर पिछे एही पावना काम कर दी सी गदरी जा बबर अकाली ही नहीं तुसी नक्सलियां जिननातों बहुते सिखी तों मिथ के मुनकर होय सान दी टेक वी सिख विरसे ते वेग सक दे हों नहीं ता की वज़ा है की गदर लहर वांगू नक्सली लहर विच वी गैर सिखांदी शमूलियत उनना दी वसोंदे मुकाबले बेहद निगूनी सी इस मूल वज़ा दी तसीर जाने बिना सिख संगा अर्श अते पंजाब दियां वक्ख वक्ख उठियां लेरां दा ठीक तरां लेखा जोखा नहीं कर साकते तुसी एहे कह रहे हों कि लड़न दा जज़बा सिखी दी देन है इस गल लई तां पहला ही सिखां दी खासी निंद्या हो रही है कि इना नू लड़न तो बिना होर कुझ नहीं आँदा डक्टर हरीश पूरी ने गदरियां अते एना दा इतिहास लिखन वाले पंजाबियां दी पंडी किती है कि ओहो बहादरी दे सोले ही गौधे ने गदर लहर तो वी पहला अंट गौर ने गुरु गोविंद सिंग महराजा रंजीत सिंग समेत सिखा नाल इसे गलतों नफरत पर गटाई सी कि एहे लड़दे रहे हून सिरसे वाले मामले विच अंग्रेजी अखबारा ने सिखा सिर एही दोश मड़या है कि एहे हर गलते मर्न मारन ते उतारू ओंदे ने इक ता गुरु साहिब ने हत्यार चुकन नू आखरी हिला केहाए ते मेरा ख्याले ठीक इसे तरह होया है कि सिखा ने सिरों पानी लंगण मगरों ही सिर चुक्या दूजा लड़ना एनना सोखा नहीं हुंदा जिनना सिर्फ कलम चरीटन वाले समझ देने बिना गलतों लड़ना ता दूर हर लड़न वाली गलते वी नहीं लड़या जा सकदा मसलन गदरी सिखा नूँ वेख लवो इक पासे ओहो अमरीका कनेड़ा तों सिर्फ ते कफन बन के निकले दूजे पासे पंजाब विच पाई साहेब पाई रनतीर सिंग जी दे जथे नूँ छाड़के सिख समाज विचों उन्ना नूँ कोई खास हुंगा रा ना मिलया जे तुसी गदरीयां दे मामले विच अंग्रेज अफसर दी टिपनी वेखों ता गल समझ पैंदी है कि इकको कौम दे लोका नाल इकको समे दो वख वख थामा ते की वापर गया ओहो अफसर अपनी राय लिखदाए कि इना अनपड सिख किसाना ने बड़े बेफब्बे टांग नाल अजादी अते बराबरी दा साबक सिख लियाए एहे अपने नाल बड़ी खतरनाक लाग लेके आई ने एहे लाग अजादी दी लाग सी जदों ओहो अजाद मुल्क विच गए ता उनना ने अजादी दे फार्क नू वेख्या अते महसूस कीता अते इस नाल पेड़ा विच रले शेर दे बच्चे वांग उनना अंदर ली अपनी अजादी दी इच्छा जाग पई जोदों ओहो एहे इच्छा लेके आए ता इते उनना नू वक्री हालत दा सामना करना प्या ओहो पार्त दी अजादी दा संकल्प लेके आए सन पर जिस तरह डक्टर दर्शन सिंग तातला ने लिखे की पंजाब अंदर उदों अजे सिखा अंदर पार्त नू अपना वतन समझन दी सोच परफुलत नहीं सी होई उनना कोलों अंग्रेजा ने उनना दा जेडा वतन खोया सी ओ पार्त नहीं सी कोई होर सी इस करके उनना नू पार्त दी अजादी दा नारा उननी शिदत नाल नहीं टुमदा सी जिन्नी शिदत नाल सिख पशान दी रख्या अते खालसा राज दी पुनर स्थापना दा विचार उन्ना अंदर बिजली दियां तरंगा छेड दिन्दा सी एहे गल सामझे बिना अठारां सो उननजा तो बाद पंजाब अंदर वापरे किसे वी स्यासी वरतारे नू ठीक तरा नाल नहीं सामझे जा सकदा सिद्धी जही गल जिन्ना चेर सिखा दी सा रागनू हाथ नहीं पैंदा उन्ना चेर एहे पंबू का बान के नहीं उठ दे विच वद्वा दखल दिता जा ब्राह्मना ने मूर्ती पूजा दी अतकार दिती ते शिरी दर्बार सहे ते आपना हाक जतावना शुरू कार दिता फेर ही पांथ ने पासा परत्या हत्या आरबांद लडाई दा ख्याल वी बाहर ग्याने सोचया इत्थे उस वेले सिख पांथ सामने सरोकार वखरेसान अते उन्ना दी लडाई दे टांग तरीके वी वखरेसान इस करके पामे की सिख आगुआने गद्रियानू अपनी पुर्जोर नैतिक ते अमली हमायत ता जुटाई पर उन्ना दे हत्या आरबांद लडाई दे पैंतडे दा समर्थन करन्तों स्पष्ट रूप वीच चिजिक विखाई इस करके एहे कहना गल्त है की सिख हर वेले लडन मरन नू त्यार रहन देने पर एहे जरूर है की उन्ना ते एहे दोश उन्ना चेर लगदा रहेगा जिन्ना चेर उहो अपनी होनी दे मालक नहीं हो जान दे मेरे ख्याल विच तुसी फिर उसे नुक्ते ते आ गए की सिख अजादी दा मसला मैं जो पड़द्या लिखद्या अते अपने अबयास विच्चों सिख्या जिन्ना कू मेरी समझाया उस मताबक मेरी राए एही बन दिये की गदर लहर दी प्रेरना सिखी दी विरासत सी पर उन्ना नू एहे गल सिदांतिक रूप विचस पष्ट नहीं सी जे तुसी उस समय देहलात वेखू ता इत्थे सारी अगवाई नाव ब्रामनवाद देहाथ विचसी सिखा नालों सदी देड सदी पहला गुलाम होन नाल उन्ना ने नवे राजनितिक सिदांत दा लाहल्या जो सबब्बी उन्ना दे रास बैठदा सी अंग्रेज्या वल्लों इत्थों बाहर जानवाले सारे लोकानूं हिंदू कहन खरके एहे गल सिखा दे विरुद अते हिंदूआं दे हागविच जान दी सी एदे नाल हिंदुआ वलनों सिखा नूं हिंदु मन्नन दी गालनों होर बाल मिलिया जेस तरह उते नसली वरतारा सी उसने सिखा नूं गोर्यां दे खिलाफ तां पका किताई किता इते पार्त अंदर हिंदुआ नाल हुंदे तके ने सिखा नू उना दे हमदर्द बना देता गुरु तेग बहादर साहिप तो लेके अठार्मी सदीदिया पर उपकारी मिसाला उना दे सामने सान दूजया नू अपने ब्राबर सामजन अते दूजया दा पलाकार्न दी रीत सिखा नू विर्से विच प्राप्त है इस करके उना नू इस गल विच कोई मुर्श्किल नहीं आई कि ओगो सारे निरोल अपनी खातर नाल लड़के दूजया दी अजादी ले लड़न उन्ना नू अजेहा करद्या इतेहास दी पुनर सुर्जीती दा एहसास हुंदा सी नाले उन्ना ने नव ब्रामन वाजदा ओहो पोजा रूप नहीं सी वेख्या जो उन्ना मगरों खास करके अजादी मगरों सिखानू वेखनू मिल्या जित्ते लाला हर्द्याल वीडी सावर करते लाला लाजपत्राई वर्गे लोक हिंदू राश्ट्रवाद ले पूरे चेतन सन उत्ते गदरी बाबे कुर्बानी देता आर्मी करांग विच इस गल्तों बेलागते बेखबर सन की उन्ना दी कुर्बानी दी पावना नू तोहाननों ओहो सिखी दे रांग विच रंगे नजर आउनगे उन्ना दिगा लिफता विच एहे गल्ला मिलन गियां इस गल्नों तुसी एवे नहीं सोट सकदे की इस लहर दा मुड बनन तो पहला उन्ना ने होल्ट फारम दे गुर्दवारे विच अरदास करके हुकम नामा लिया की किता जावे फिर गुरु गोबिन सिंग दे गुर्पूर बड़ी तूमता अमनाल मनाया सार्यानू सद्या उत्थे विचार करके फैंसला लिया जथे बंदी बनावन दा एही गल उदोवापरी जदोपाई संतोक सिंग हुना ने उनीसो शबबी विच किर्ती रसाला शुरू किता सोहन सिंग जोश ने लिख्या की रसाला शुरू करन वेले सारिया सिखता अर्मिक रस्मा कितिया गिन्या मैंनू बहुत बुरा लगया उने अपनी स्वै जीवनी विच एवी लिख्या की रसाले उपर गुर्बानी दी पंगती आपन हत्ती आपना आपे ही काज स्वारी है जो पाई संतोक सिंग ने लिखनी शुरू किती सी मैं उन्यसो स्ताई विच संपाद कबान के ओधी था मारकस दा कथन लिख्या दुनिया पार दे मेहनत कशो इक हो जाओ ना सिर्फ गदरिया दा पहला पूर सगों दूजे पूर दे कामरेड बने किर्ती संगरामिये वी सिखी प्रेरना नाल जुडे सन एहे सिखी नू सोद्धा लौन वाला काम उन्यसो स्ताई तों जो शुहोरा वल्लों शुरू हुंदा है ते नकसल बाड़ी लहर दा वेला इस दा सिरा सी पर तुसी वेखों की प्रमपरा पिछा नहीं छाड़ दी हुंदी जदों असी उन्नीसो अठातर विच नकसली लहर दे सच्चे चूठे मुकाबलयां विच मारे गए कुल शहिदां दी सूची शापनी सी ता उस उपर कोई पाव पूर्त गाल लिखनी सी इस ते बहस हुई दूजे कामरेड माओं जे तुंग दी पर बतों पारी मौत वाली पंगती लिखनी चौधे सान जेडी उदों लहर अंदर आम पर चले च सी पर मैं जफर नामे विच्चों चड़दी कला वाली तोक देना चौधा सी बहुत अडफस तो बाद मैं अपनी गल मनवा सक्या सान इसे तरह जदों मार्च उनिसो सतर विच्च नकसलियां दा पहला चूठा मुकाबला बनाया गया तां पार्टी दे सकतर कामरेड हाकम सेंग समाओ ने पार्टी दे परचे दी संपाद की लिखन लगया पूरे जोश विच्च इक तरह वंगार के लिख्या चार मुए तो क् नकसली दोर दियां जुजारू कवितामा विच्चों वी सिख विर्से दा रंग साफचल कदा सी मैंनूता एहे सिखी दा असर ही नजराओ दै कोई जे नामने सचाई ने बदलता नहीं जाना अज असी गदरी बाबे कौन सन किताब दे 26 पन्ने पढ़ चुके हैं बाकी दी किताब असी अगले पाग विच पढ़ांगे वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फति